इस प्रकार एक पुत्र अपने माँ के मान सम्मान के लिए लड़ता है और एक माँ नारी जाति के सम्मान के लिए अपने पुत्र की आहुति दे देती है। और यह घटना सोररगढ़ की है।
नमस्कार दोस्तों, meentu vlog चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको ले चलते हैं सोररगढ़, जिसे आज sorar कहते हैं। ये बालोद जिला के गुरुर ब्लॉक में स्थित है और गुरुर से लगभग बारह किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ माता बहादुर कलारिन और उसके वीर सपूत छछानछाड़ू देव के दर्शन करेंगे और अपने जीवन को धन्य बनाएंगे। और हमें sorar जाने के लिए गुरुर से तारी भरदा होते हुए चिरचारी ग्राम से मुड़ना है तो आपको sorar मिल जाएगा। तो चलिए माता और वीर सपूत दर्शन करने के लिए चलते हैं।
हम छत्तीसगढ़ के ऐसे पावन और वीरों की भूमि में निवास करते हैं जहां पर ऐसे सपूत और माँ पैदा हुए हैं। आइए दोस्तों, हम माता बहादुर कलारिन एवं छछानछाड़ू देव के दर्शन करते हुए उनकी पावन गाथा का श्रवण पान भी करते हैं। बोलिए माता बहादुर कलारिन की जय।
आइए दोस्तों, हम पहुंच गए माता बहादुर कलारिन माता जी का मंदिर। चलिए देखते हैं, माता जी का दर्शन करते हैं और इसके कथा के बारे में हम लोग बताते हैं आपको। बोलिए माता बहादुर कलारिन की जय। एक दूसरे से जो सुनते आए थे वही कथा हम सुनाते हैं। sorar के अंतुराम गुरु जी ने हमें बताए थे, उसी कथा को मैं आप लोगों को बताती हूँ। हजारों वर्ष पुरानी कथा है। जब राजा महाराजाओं का शासन चलता था तब रतनपुर शासक कलचुरी नरेश, उनका नाम था जुझार सिंह, वो एक बार जंगल में शिकार करने गए थे। राजा शिकार करने जाते थे तो बाज के पीछे पीछे जाते थे। बाज रास्ता बताता था और राजा उनके पीछे पीछे चलते थे। लेकिन राजा उस दिन भटक गए, सेना किसी और दिशा में चले गए और बाज किसी और दिशा में। तो राजा भटकते भटकते यहाँ पर पहुँच गए और यहाँ पर एक झोपड़ी था जहाँ दिया जल रहा था। तो राजा सोचे कि मैं यहाँ रुक जाता हूँ। तो जा घर में जा झोपड़ी में जाके देखे राजा तो उनको दो स्त्री दिखाई दिए।
उसमें से एक बूढ़ी औरत थी और दूसरी सोलह साल की कन्या। सोलह साल की कन्या बहुत ही सुंदर थी। राजा उस कन्या के ऊपर मोहित हो गए और माता जी के वो जो हाँ बूढ़ी माता थी उनके आज्ञा से वो राजा वहीं रुक गए और वहीं रुक कर उस सोलह साल की लड़की से वो गंधर्व विवाह कर लिए। गंधर्व विवाह करने के बाद राजाओं का तो जीवन शैली कैसी थी आप सभी जानते ही हैं। वो उस मही कन्या को छोड़कर अपने राज्य में चले गए और कन्या को भूल गए। इधर कन्या गर्भवती हो गई थी। कुछ दिनों बाद एक पुत्र को जन्म दी और पुत्र का नाम रखा छछान छाड़ू। छछान नाम भी ऐसा देखो, छछान मतलब उस समय बाज को कहा जाता था। छछान मतलब कि बाज के द्वारा छोड़ा गया पुत्र। आगे की कथा हम छछान छाड़ू मंदिर में पहुंचकर सुनते हैं।
ये देखिए, ये है माता बहादुर कलारिन के मंदिर का बहुत ही सुंदर सा प्रांगण, जहाँ पर हर वर्ष एक मेला भी लगता है। संभवतः फरवरी महीना के प्रथम या द्वितीय सप्ताह में बहुत अच्छा सा मेला लगता है। बहुत सुंदर सा परिसर है। ये हमारे डड़सेना कलार समाज के आराध्य देवी माता बहादुर कलारिन का बहुत ही प्यारा सा मंदिर। आप सभी बिल्कुल यहाँ पर आए, माता जी का दर्शन करें। साथ ही साथ यहाँ पर छछानछाड़ू देव का भी मंदिर है, जहाँ पर अभी हम जाएंगे, उसकी भी आपको यात्रा करवाएंगे।
तो ये मंदिर है श्री छछानछाड़ू देव का मंदिर, और वहाँ पे माता जी का मंदिर है। वहाँ पे माता जी का और यहाँ पे पुत्र का। ज़्यादा दूर पर नहीं है मंदिर। यह है छछान छाड़ू का पुराना मूर्ति और यह श्री छछान छाड़ू का नया मूर्ति स्थापना हुआ है। आइए अब इसकी हम कथा सुनते हैं।
धीरे धीरे छछान छाड़ू बड़ा होता गया और बड़ा होने के बाद उसके मित्र यारों ने उससे पूछा कि भैया आपका माँ, आपके पिताजी कौन हैं? तो अपने पिताजी के बारे में अपने माता से पूछते थे, पर माँ जो है उसे किसी प्रकार से टाल दिया करती थी। फिर और बड़ा हुआ तो उसके मित्र लोग और उसको चिढ़ाने लगे, तो वो बहुत गुस्सा में हो गया और जा कर के अपने माँ से फिर से पूछता है कि बताओ ना माँ, मेरे पिताजी आखिर कौन है?
अगर आप आज नहीं बताए तो मैं अपने प्राणों का आहुति दे दूंगा, मैं अपना जान दे दूंगा। ऐसा करके वो छछानछाड़ू जो है अपने माता को बोलती है बोलते हैं। उसके बाद फिर वो विवश होकर के आ, उसके पिताजी के बारे में, उस राजा राजा के बारे में अपने पुत्र को पूरा वृत्तांत सुना देते हैं। तब होता क्या है कि वो जो छछानछाड़ू है वो अपने माता के जो मान सम्मान उनको उनको दिलाने के लिए क्या करते हैं कि एक संकल्प लेते हैं कि मैं अपने माँ को उसके मान सम्मान, उसकी अस्मिता को दिला करके रहूँगा। और ऐसा सोच करके वे आसपास के जितने भी लोग थे जो कि राजा के द्वारा प्रताड़ित हुए थे, उनकी पूरी एक सेना बनाते हैं और सेना बना करके आ, उनसे लड़ाई लड़ने।
जब छछानछाड़ू अपने एक सेना, अपने एक टीम बना लेता है और राजा से लड़ने के लिए चले जाता है, तो वो जब लड़ाई शुरू हुआ तो राजा के सेना बढ़ते गया, तो छछानछाड़ू का सेना उनको नहीं हरा पा रहा था।
और
तो उन्होंने सोचा कि हम लड़ाई नहीं कर पा रहे हैं तो कुछ तो कर सकते हैं। और उन्होंने सोचते हुए कहा, हम आसपास के राजाओं के राजकुमारियों को दासी भी बना सकते हैं और अगल-बगल में जो राजा थे उनके रानियों को नहीं, उनके राजकुमारियों का अपहरण करके अपने माँ के पास छोड़ दिए कि उनका सेवा करो। छछानछाड़ू राजकुमारियों को किसी गलत उद्देश्य से नहीं लाया था, बल्कि अपने माँ की सेवा के लिए लाया था। लेकिन छछानछाड़ू के माँ को लगा कि उसका बेटा नारी नारी जात का अपमान कर रहा है।
एक कहावत है, सात आगर सात कोरी। इसका मतलब है सात कोरी मतलब एक सौ चालीस और सात आगर सात, कुल मिला के हुआ एक सौ सैंतालीस। सात आगर सात कोरी राजकुमारियों को, मतलब कि एक सौ सैंतालीस कुमार राजकुमारियों को अपने माताजी की सेवा में लगा दिए, अपहरण कर उनके सेवा में पहुंच लगा दिए। हालांकि छछानछाड़ू राजकुमारियों को अपने लिए नहीं लाता था, बल्कि अपने माँ की सेवा कराने के लिए लाया था, क्योंकि वह एक रानी थी। उनका कहना था कि माँ रानी है तो वो रानी की तरह ही रहना चाहिए। से माँ की माँ को पीड़ा हुई, मेरा बेटा नारी का सम्मान नहीं कर रहा है, नारी जाति का अपमान कर रहा है। सोचो दोस्तों, एक नारी दूसरे नारी की पीड़ा को समझ सकती है। बहादुर कलारिन को महसूस होता है कि मेरा बेटा गलत कर रहा है। होली के ग्यारहवें दिन एक त्यौहार होता है, यहाँ पर एक त्यौहार मनाया जाता है। उस के ग्यारहवें दिन एक त्यौहार होता है। माता लोग कुछ बताए थे त्यौहार, मैं भूल गई हूँ। उस दिन त्यौहार छछान छाड़ू जी होली के दिन ग्यारहवें दिन रंग गुलाल खेल कर आए और यहाँ पर बावली था, जो दिख रहा है उसके सामने में बावली थी। तो उस बावली में अपने हाथ मुंह धोने के लिए जैसे ही झुका, माता बहादुर कलारिन ने उसे धक्का दे दिया।
छछानछाड़ू जब कुएं में गिरा तो वो जोर से बोला माँ, और तभी
और जैसे ही छछान छाड़ू ने माँ चिल्लाया, माँ का दिल पसीज गया और जिस रस्सी में बाल्टी लगा हुआ था वहाँ पर राड भी लगा था, उसी राड से अपने सीने में घोंप दिया और
अपने प्राणों की भी आहुति दे दी।
अपने प्राणों की भी आहुति दे दी। ये कथा है सोरठगढ़ की कथा।
तो इस प्रकार एक पुत्र अपने माँ के मान सम्मान के लिए लड़ता है और एक माँ नारी जाति के सम्मान के लिए अपने पुत्र की आहुति दे देती है। और यह घटना सोररगढ़ की है। आप भी यहाँ घूमने जरूर आएंगे।
अद्भुत, अकल्पनीय, अद्वितीय कथा है ये सोरठगढ़ की कथा। तो जरूर आप भी आइए। बोलिए बहादुर कलारिन की जय, छछान छाड़ू देव की जय, जय कलार। यह मड़ई कब होते?
मड़ई नहीं होते।
नहीं होते तो अभी ये साल कब होई से? फरवरी में होते कथी का?
हाँ
तेरह तारीख के। तेरह तारीख के होई से दाई भर दे।
हुम भर दी, हुम भर दे है बस।
अच्छा, कोरोना के सेती मेला सब बंद है।
हाँ, कोरोना से चोरी करके लेके बोलते रात में और मूर्ति रिश्ते मन ला।
अच्छा,
हाँ, तो रात में जगिन करते जगिन कर कहाँ ले निकलिन करते ना, तो आधा मूर्ति धर के माने खेत में आ रही।
हाँ हाँ,
तो भगा के बोलते।
वहाँ पर माची है जो सोना का था, उसको भी चुरा ले गए।
सोना का था ए मन वो है बहादुर कलारी ना वो में बैठ के दारू बेचे बोलते वो करे माछी।
अच्छा वो है। अच्छा जी जी जी।
कते कन जान लगे ताई किसी आओ।
ये नाली पार जाबे
ये नाली पार जाबी ना ओकर हावे सामने में एकदम घेरा,
मतलब गा, गाड़ी चल दी क्या?
हाँ हाँ तुमन धूप के बेरा आबे घेरा लगे ओकरा।
हाँ घेरा लगे है, घेरा लगे, बड़े जन घेरा लगे है।
हाँ वो ओकरा माची में बैठ के वो मन उतारे बोलते।
अच्छा।
हाँ
हाँ आगू सोना के रीत करते लंबा लंबा इसे बिछाए ओकर खूर बना है।
हाँ हाँ हाँ, अभी पत्थर ना, पत्थर हो गई।
पत्थर हो गए पत्थर हो गए
हाँ
हम्म।
बैठना भाई बैठ। हाँ पत्थर हो गए। जरा धूर तिहार में ना होली मान के धूर तिहार मानन ता वो हाँ
हाँ हाँ, दूर तिहार।
धूर तिहार, अच्छा।
धूर तिहार हुआ में दोनों माँ बेटा मन बौली भी गिर गए।
अच्छा
हाँ ओका तो हमारे गाँव नाटक भी करते हैं।
हाँ,
ऐसे ना।
हाँ नाटक बना सीन दे देखूँ इसे मंदिर में।
अच्छा अच्छा।
हाँ पूरा सीन है बे बाहर में भी देख खुला बने।
अच्छा ना। हाँ।
बहादुर कलारिन की माची एक पत्थर पर टिकी हुई है। बहादुर कलारिन की माची चिरचारी ग्राम जिला बालोद छत्तीसगढ़ में है। यह माची करीब छह सौ से सात सौ वर्ष पुरानी स्मारक है। यह उन दिनों की बात है जब व्यापार के रूप में मंदिरा दुकान संचालन कलावती कर रही थी। गांव से हटकर पथरीले चट्टान की ओर पत्थर की माची बनाकर कलावती मंदिरा बेचने का काम करती थी। मंदिरा व्यवसाय के साथ साथ कलावती ने इत्र और औषधि का अर्क तैयार करने का काम करती थी। इस कारोबार में कलावती ने अपना अपार धन संपदा भी एकत्रित की थी। कमर में कटार बांधकर सोने के बैठकी में कलावती महारानी के समान ही दिखती थी। कलावती के पास शराब खरीदने के लिए दूर दूर से कलार व्यापारी आते थे। कलावती के शांत और सद्गुणपूर्ण व्यवहार के आगे वे सभी नतमस्तक थे। कभी कभार मंचलों का सामना भी कलावती को करना पड़ता था, लेकिन मंचलों के मुंह की खानी पड़ती थी और वे शर्मसार होकर भाग खड़े होते थे। कलावती के इस पराक्रम ने उसे बहादुर कलारिन बना दिया था।
यह है माता बहादुर कलारिन का माची। डरसेना कलार समाज की आराध्य देवी माता बहादुर कलारिन।
कि यह माची है।
देख
कहते हैं जहाँ पर बैठ कर के माता बहादुर कलारिन शराब बेचा करती थी।
देखिए किस प्रकार से पत्थर रखा हुआ है। आसपास कहीं भी आप देखेंगे तो पत्थर दिखाई नहीं देगा, इस प्रकार के पत्थर। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं कि माता बहादुर कलारिन का मची कहाँ पर स्थित है, तो वो है सोरर।
और विकासखंड का नाम क्या है योगांश? कौन सा ब्लॉक पड़ता है ये? गुरुर ब्लॉक। जी हाँ, गुरुर ब्लॉक।
और पुरातत्व विभाग के द्वारा इस
इसको संरक्षित किया गया है।
तू पावन तू मंगल करनी, तू ममता की खान, तू ममता की खान, तू है सृष्टि की निर्माता, शत शत तुझे प्रणाम, शत शत तुझे प्रणाम। हे जग जननी हे सुख करनी, हे जग जननी हे सुख करनी, तू है दिव्य महान। नारी शक्ति महान करते हम सम्मान, नारी शक्ति महान करते हम सम्मान। हे कल्याणी जीवनदानी तू है जग की शान, हे कल्याणी जीवनदानी तू है जग की शान। नारी शक्ति महान करते हम सम्मान।